है कि अंदे अट अब हमलेकुम नमास्ते आता मुझा इसेक्षिया काल कैसे आप उम्हेट करते हुए आप बहुत अच्छी होंगे वेडियो के देख लोगे वीडियो देखने वाले हैं और बहुत ज्यादा अची वीडियो होने तो उमीद करते हैं कि वीडियो बहुत ज्यादा अच्छी होगी और माय कुछ व्यूवर है बहुत ज्यादा देर से मुझे बोल रहे थे के जगनात टैंपल जो है फिर प्लीज रेक्शन बनाइए तो उमीद है कि आपको मेरे वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी वीडियो रहे है कित अच्छी के अच्छी वह कि ऍरशन इसा कि में गष्यक्स केमेस्ट्री आप साफरे जहान डूनिया के सा Хотषया जाज्ड है कि और वाव वाव किसी के भी होशचे वेस्टन कुल्चर फॉलो कर दो अचुके हैं जहां लोग भगवान के होने ना होने पर सवाल उठाने लगगें पर यही सवाल अब मैं आपसे इस वीडियो के बात पूछूँगी आये देखते हैं हर मंदिर में जहां मूर्तियां मेटल या स्टोन से बनती हैं वहीं जगनात मंदिर में भगवान की मूर्तियां लकडी से बनी हैं ऐसा क्यूँ आये बताती हूं 3102 BC में जारा नाम के एक शिकारी ने शिकार करते हुए गलती से तीर श्री कृष्ण के पैर पे चला दिया जिससे श्री कृष्ण की मृतियों ले जारा ने श्री कृष्ण का देहिसंसकार किया पूरे रीती रिवाजों के साथ पर जब उनकी चिता शान्त हुई तो जारा ने देखा कि एक चमकने वाली मेटल की चीज अभी तक जली नहीं थी जारा को ये समझ नहीं आया था कि ये है क्या तो उसने उसे उठाया और उसे बेचने निकल गया पर उसको खरीदना तो दूर किसी ने उसे हाथ भी नहीं लगाया फिर आखिरकार जारा ने हार ठक कर उस मेटल की चीज को एक लकड़ी पर रखा और उसे पानी में बहा दिया गुप्त सामराज्य के समय अवंती के राजा इंद्रद्यूम जो कि विश्णु जी के बहुत बड़े भक्त थे उन्हें एक दिन सपने में आकर विश्णु जी ने एक नदी में डुपकी लगाने को कहा और ये भी कहा कि एक लकडी के तने में तुम्हें उस नदी में मैं मिलूँगा इस सपने को देखकर अगले ही दिन राजा डुपकी लगाने चले गए डुपकी लगाते वक्त राजा को नदी में थोड़ी ही दूर एक लकडी का तना भी दिखा बिना देर किये राजा तने तक पहुँचे और उस तने को महल में ले आये फिर राजा ने कुछ बहुत नामी काश्टकारों को बुलाया पर उन में से कोई भी उस लकड़ी से एक मूर्ती नहीं बना पाया कई दन बीच जाने के बाद एक काश्टकार महल में आया और उसने राजा से कहा कि ये मूर्ती मैं बनाऊंगा पर मेरी एक शर्थ है राजा ने काश्टकार से उसकी शर्थ पूछी क्योंकि राजा किसी भी शर्थ को मानने के लिए तयार थे तो काश्टकार ने कहा कि ये मूर्ती बनाने के लिए मुझे पूरे 21 दिन का समय चाहिए और मैं चाहता हूँ कि 21 दिन से पहले ना तो कोई मुझसे बात करे ना मिले और ना ही मेरे किसी भी काम में विलम डाले राजा ने खुशी-खुशी ये शर्ट मनजूर कर ली मूर्ती बनाने का काम शुरू हुआ, रोज मूर्ती बनने की आवाजे भी आती थी और धीरे धीरे वो आवाजे बंद हो गए अवंती की रानी को लगा कि शायद भूप प्यास से काश्टकार मर चुका है इसलिए उन्होंने जहां मूर्ती का काम चल रहा था उस कमरे के दरवाजे को खुलवाने की जित की और राजा को उनकी बात माननी पड़ी जैसे ही दरवाजा खुला तो उन्होंने ये देखा कि महा कोई काश्टकार था ही नहीं सिर्फ और सिर्फ तीन मूर्तियां थी भगवान जगनात, उनके भाई बाल भद्र और उनकी बहन सुभद्रा और उसी जगनात जी की मूर्ती में वो मेटल वाली चीज भी रखी गई थी जो कि कुछ और नहीं शीकृष्ण का धड़कता हुआ दिल था यह कोई normal human heart नहीं है यह ancient advanced technology का clear सबूत है यह heart energy transmit करता है और हम सबने यह तो पढ़ा ही है that stones and metals are good conductors of electricity and wood is a bad conductor of electricity इसी लिए idols in the जगनात temple are made up of wood सिर्फ यही नहीं हर 12 साल में एक बार भगवान की नई मूर्ती स्थापित की जाती है और भगवान के दिल को उस मूर्ती में shift किया जाता है यह किया इसलिए जाता है क्योंकि जो energy transmitting device if we talk scientifically उस मूर्ती में होता है वो इतनी energy transmit करता है that the wood gets depleted with time और इसी लिए उसे बदलने की ज़रूरत होती है पर इसे बदलने का process भी इसी की तरह बहुत interesting है हर 12 साल में एक दिन ऐसा होता है जिस दिन मंदिर में किसी को entry नहीं मिलती पूरे पूरी शहर की बिजली काट दी जाती है मंदिर के main पंडित की आखों पे पट्टी और हातों में बड़े और मोटे gloves पहनाये जाते हैं और 100% अंधेरे में इस दिल को निकाल कर नई मूर्ती में फिर से स्थापित किया जाता है जिन पंडितों ने इतिहास में ये ceremony करी है उनका कहना है कि उन्होंने देखा तो कभी नहीं पर इस चीज को जिसे हम ब्रह्म पदार्थ भी बोलते हैं इसे हातों में पकड़ने पे ऐसा लगता है जैसे जिन्दा खरगोश पकड़ लिया है माना ये भी जाता है कि अगर किसी ने ब्रह्म पदार्थ को देख लिया तो उसकी मौत उसी समय निश्चित है इसलिए बिना आखों पे पट्टी लगाए किसी को भी ये ceremony कर और जंडा भी उसी डिरेक्शन में उड़ना चाहिए पर जगनात मंदर के इस जंडे की बात बिल्कुल अलग है ये हमेशा हवा के opposite डिरेक्शन में उड़ता है क्यों और कैसे आज तक कोई समझ नहीं पाया इस जंडे के साथ एक और खास बात है कि इसे रोज बदलना पड इसलिए मंदर के बांडू दोसो चौदा फीट उपर लगे इस जंडे को रोज चड़ कर बदलते है क्यों कि कहा जाता है कि अगर किसी दिन ये जंडा नहीं बदला गया तो मंदर अठारा सालो के लिए बंद जाया है ये क्या सीक्रत था बाता जाए जाए बाता है उनके व करहां इस टेश्यवल्स के लिए जाता है रोज 500 लोगों के लिए लोग गई ऑजब का लिए हजाऊ दे घ्ञाइ लग ये जाती है लग्य जानात मंदर में घट बाता जाता है पर कहते हैं कि आज तक इसमन्दर में ऐगला प्रसाद ना प्ल भी दाना प्रसाद ना पता है और नहीं व्यर्थ गया है पर ऐसा एस्टिमेशन इनसानों करना तो बहुत ही मुश्किल है और यही बात यहीं किस तिन कितने आएंगे लोग तो है ही उससे बड़ी मिस्ट्री है प्रसाद बनाने की लकडी की आग पे साथ मिंटी के वरतनों को एक रख कर प्रसाद बनाया ज नहीं चलते इन साथ बरतनों में सबसे पहले सबसे उपर रखे जाने वाले बरतन का प्रसाद पकता है फिर उससे नीचे वाले बरतन का और ऐसे ही सबसे नीचे रखे बरतन का प्रसाद सबसे आखरी में पक के तयार होते है हां मुझे पता है आपको भी अभी कुछ नहीं स इस मंदर की खुबसूरती शब्दों में नहीं बताई जा सकती इतना बड़ा मंदर इतने सालों पहले बिना किसी टेखनोलोजी के कैसे बनाया होगा पर क्या आपको पता है 214 फीट के इस मंदर की डॉम की परचाई आज तक कभी बनी ही नहीं Are you shocked? You must be. But it is true. जगनात पूरी टेंपल के डॉम की शाडव पंती ही नहीं है कभी भी and any time of the day. और हमारी फेवरेट साइंस इस बात का भी लॉजिक नहीं डून पाई The mystery is not over here. जैसा कि हमें पता है कि कुछ बिल्डिंग्स, आर्किटेक्चर्ज और एरियास नो फ्लाइ जोन्स होते हैं मतलब महां ड्रोन्स, एरप्लेंस या कोई भी man-made flying object पहुचाने की या उडाने की permission नहीं है पर पक्षियों को तो हम नहीं रोक सकते उन्हें समझाना तो बहुत मुश्किल है ना पर अगर हम जगनाथ temple की बात करें तो वहाँ पे ऐसा कुछ है जो शायद पक्षियों को पता है और हमें नहीं क्यूंकि इस मंदर के उपर कोई भी drone, कोई भी airplane या कोई भी पक्षी कभी उडता ही नहीं आपने देखा होगा ना मंदर के domes पे या बड़ी-बड़ी buildings पे birds को बैठे हुए कभी जगनाथ पूरी जाएंगे तो देखेगा that birds don't rest on the roof of जगनाथ temple आप कभी भी किसी भी पक्षी को जगनाथ temple की छट पे या उसके domes पे बैठा हुआ नहीं देखेंगे पर confused करने वाली बात ये है कि कैसे एक बेजुबान पक्षी ये जानता है कि इस मंदर के उपर से उड़कर नहीं जाना All of these things sound so exciting, right? अगर आपको ये कहानी जानने में और सुनने में मज़ा आ रहा है और आप ऐसी ही नई-नई चीजें और कहानियां जानना चाहते हो तो Naked Truth को सब्सक्राइब करना मत भूलना हम आपके लिए बार-बार कुछ नया लाते रहेंगे आएए फिर से चलते हैं जगनात मंदर की Mysteries की तरफ सुदर्शन चक्र ये नाम तो आपने सुनाई होगा सुदर्शन चक्र भगवान विश्नु का अस्त्र है ये अधर्म का विनाश करता है जगनात मंदर के टॉप पे एक सुदर्शन चक्र है और उससे आप जिस भी डिरेक्शन से देखोगे उसकी फेसिंग आप ही की तरफ होगी भगवान जगनात जिनके नाम का मतलब ही जगत के नात हैं इनके मंदर में लाखो श्रधालू अपनी आस्था और प्यार भगवान के लिए लेकर आते हैं पर इस मंदर में सिर्फ हिंदूों को दर्शन करने की अनुमती है किसी भी और धर्म के इंसान को दर्शन बाहर से ही करवाय जाते हैं और दर्शन करवा कर भेज दिया जाता है जैसे कि हमारी एक्स प्राइम मिनिस्टर इंद्रा गांधी जी वो भी जगनात पूरी गई थी दर्शन करने पर क्योंकि वो फार्सी हैं और हिंदू नहीं और उन्हें उनका सरनेम फिरोज गांधी से मिला है इसी लिए इंद्रा गांधी को भी दर्शन करने की अनुमती नहीं दी गई सिर्फ ये ही नहीं 2005 में थाइलांड की प्रिंसिस महाचकरी सिंधोन को भी जगनात पूरी टेंपल में एंट्री नहीं दी गई थी क्योंकि यहां फॉरिनर्स अलाउड नहीं है उनके लिए अरेंजमेंट्स की गई थी और दर्शन बाहर से ही करवाए गए बारवी सदी से बने हुए इस मंदर को स्विजलांड की एक महिला ने एक करोड अठतर लाख रुपे का चड़ावा भी चड़ाया यह मंदर में चड़ाया गया अभी तक का सबसे बड़ा चड़ावा है पर फिर भी क्योंकि वो हिंदू नहीं है दर्शन उन्हें भी बाहर से ही करने पड़े हमारे ही धर्म की इतनी सारी बाते हैं जिसके बारे में हमें कुछ पता ही नहीं हम आखे बंद करके किसी भी कल्चर को किसी भी ट्रेंड को फॉलो करते जा रहे हैं हम भूल गए हैं कि हम एक ऐसे धर्म से जुड़े हैं जिसने दुनिया में संस्कृती, सभ्यता, परमपरा और संसकार को हमेशा जिन्दा रखा है ये सनातन धर्म है और अब हमें धर्म को बचाना है हर साल पूरी में जगनात जी की रत यात्रा भी निकलती है ये नौ दिन का त्योहार होता है जिसमें भगवान श्री जगनात, देवी सुभध्रा और भगवान बाल भध्र को गर्ब ग्रह से निकाल कर रत पर बिठा कर यात्रा करवाई जाती है माना जाता है कि ये यात्रा इसलिए निकलती है क्योंकि भगवान नौ दिनों में प्रजा के बीच आकर प्रजा के सुख दुख को खुद देखते हैं और इस यात्रा में लाकों करोडों भक्तों की बीड हर साल इस यात्रा का हिस्सा बनती है जगनात्पूरी मंदर की मिस्ट्रीज यहां खतम नहीं होती और भी बहुत सारी कहानिया हैं जो नहीं जानते हैं जैसे कि हर साल भगवान 15 दिन के लिए बिमार पड़ते हैं और भगतों के लिए मंदर में धर्शन बंद कर दिये जाते हैं पर बहुत कम लोग जाते हैं कि ऐस क्यों होता है वी हूप आपको यह वीडियो देखकर अच्छा लगा होगा तो अब मैं आप से पूछना चाहते हूं आपको क्या लगता है भगवान सच में होते हैं जी तो गाइस यह थी आज की वीडियो और भगवान चाहं की इतनी जादा मिस्ट्री इतने जादा सीक्ट्स देखकर मैं तो बोलन की एक आम इंसान जो बैसे है कुछ भी देखता है ना तो उसका दिमाग और जब फर्स्टां देख रहो हो तो उसका दिमाग इतना ज्याद हो जाता है इसको समझ ही नहीं आरी होती हमने अभी भी देखा क्या है क्या मतलब यह वीडियो है तो होगा ही हमारे वीवर मुझे कुछ बोल रहे थे कि प्लीज जगनाथ टैंपलास प्लीज मुझे बोल रहे थे कि रियक्शन बनाईए और मैं देबा में बहुत ज्यादा ह इतनी ज्यादा सीखेर्स इतनी ज्यादा मिस्ट्रीज है उस मंदिर की और वैसी मतलब कि वो मुस्लीम सको नहीं सिरफ जो भी बन सिरफ हिंदू को वहां पर आने के जादत अनके लावा और कोई भी उस मंदिर में नहीं आ सकता लेकिन इसके पिछे की वजा क्या है अगर आ अगर मूर्ती बनी है और उनके अंदर है तो यह बहुत ही जादा अमेजिंग स्टोरी थी बहुत ज्यादा अमेजिंग वीडियो थी जो मैंने देखी है मुझे यकीन नहीं आ रहा मतलब फर्स्टाम देखने से बहुत सी बहुत सी बाते थी थी इसमें आ तो आपको यकीन लेकिन एंड़ उन्होंने बता तिया कि मंदिल आप आही नहीं मतलब अंदर नहीं आ सकते क्योंकि आपको दा के वहां पर जो मूर्ती बनी विया उनको नहीं देख सकते मतलब बाहर ही आप रुकेंगे ऐसा उन्होंने बोल दिया जो चीज मतलब के हार्ट प्रेकिंग है क् अगर आप उनको मानते हो और अगर आपकी खौहिश तो भी नहीं आ सकते लेकिन वो सकता है कि इसमें जो दूसरे मजब के लोग है उनकी ही कुछ न कुछ भलाई होती होगी इस वजह से ये चीज होती है कुछ न कुछ तो वज़ा होगी ना बहुत अमेसिंग वीडियो थी इतनी इतनी श्री श्री कृष्णा जी की जितनी वी बीडियो से थी मुझे यह भी नहीं पता था कि यह उनका मंदिर है और उनकी उनकी ज्यादा वादा की हिस्ट्री की स्टोरीज एसी होंगी जो कि इस मंदिर से लेक्शन जलेटड़ होगी जो कि मुझे देखकर बहुत अच्छी लग रही हो एक लाइक सब्स्ट्राइब इसे प्लीज जरूर कीज़ेगा वैं आपको मिलते रहूंगे इस फिर बहुत सी वीडियो अभी के लिए इतने अपना होजारा देहान रखिए अलभी और प्सक्राइब